किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart agriculture में। प्याज की फसल की शुरुआत से लेकर अंत तक सही तरीके से देखरेख करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि प्याज में कई प्रकार की समस्याएं आती हैं। जिन समस्याओं के ऊपर अगर हम समय पर ध्यान नहीं देते हैं तो हमारी पूरी फसल खराब हो सकती है। और प्याज में हमें समय समय पर आवश्यक खादों का प्रयोग करना भी जरूरी होता है, ताकि पौधे को सभी पोषक तत्व मिलते रहे और पौधा पूरी तरह से ग्रोथ करे और अधिक पैदावार हो। तो प्याज की फसल में 30 दिनों से लेकर 50 दिनों के बीच का समय काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इस समय पर पौधे में रोगों का अटैक होने का खतरा भी ज़्यादा होता है और पौधे को पोषक तत्वों की आवश्यकता भी ज़्यादा होती है। तो आगे हम विस्तार से बात करेंगे कि प्याज में 30 दिनों से लेकर 50 दिनों के बीच में कौन-कौन से काम करना चाहिए, कौन-कौन से खाद और दवाइयाँ डालना चाहिए। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, जब आपके प्याज की फसल 30 दिनों से ज़्यादा की हो जाती है तब उसकी जड़ों में फंगस और कीड़े की शिकायत काफ़ी ज़्यादा आती है, जिसके कारण पौधे की पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं और पौधा सूखने लगता है। तो सबसे पहले इनकी रोकथाम करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो इनकी रोकथाम के लिए आप प्याज की सिंचाई करते हो तब पानी के साथ कीटनाशक और फफूंदीनाशक की ड्रेंचिंग करें। इसके लिए आप 20-30 लीटर पानी की क्षमता वाली टंकी लीजिए जिसके नीचे नल लगा हो, फिर उस टंकी में दवाई डाल दीजिए और फिर उस टंकी के नल को इस प्रकार से खोल दीजिए कि पूरे खेत में एक समान ड्रेंचिंग हो जाए। क्योंकि अगर हम क्यारियों के बराबर गोल के डिब्बे बनाकर ड्रेंचिंग करेंगे तो उससे बराबर रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि कौन से कीटनाशक और फफूंदीनाशक का प्रयोग करना चाहिए। तो फफूंदीनाशक के रूप में आप थायोफेनेट मेथाइल सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी का प्रयोग करें और इसकी मात्रा रखना है 400 ग्राम प्रति एकड़। इस टेक्निकल के रूप में आप रोको फंगिसाइड या कृषि रसायन कंपनी की की फंगिसाइड का प्रयोग कर सकते हो। और कीटनाशक के रूप में आप क्लोरपायरीफॉस 50 प्रतिशत ईसी का प्रयोग करें, इसकी मात्रा रखना है एक लीटर प्रति एकड़। और किसान भाइयों, अगर आपके प्याज की फसल में पीलापन ज़्यादा आ रहा है, उसमें हरापन की कमी है, ग्रोथ कम है, तो आप कीटनाशक व फफूंदीनाशक के साथ ह्यूमिक एसिड की ड्रेंचिंग भी अवश्य करें। ह्यूमिक एसिड के प्रयोग से पौधे में हरापन बढ़ेगा, पौधे में सफ़ेद जड़ों का अधिक से अधिक विकास होगा। ह्यूमिक एसिड के लिए आप लिक्विड वाले ह्यूमिक एसिड का एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हो। और ड्रेंचिंग के अलावा 30 से 50 दिनों के बीच में हमें कुछ खाद डालना भी चाहिए, क्योंकि उस समय पर पौधा अपनी वेजिटेटिव ग्रोथ की अवस्था में होता है, इसलिए इस समय पर पौधे को पोषण की ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो खाद डालना भी ज़रूरी होता है।
अगर बात करें कौन सी खाद डालना चाहिए तो आप एक एकड़ में 35 से 40 किलोग्राम यूरिया ज़रूर डालिए, क्योंकि यूरिया के प्रयोग से पौधे में हरापन बढ़ेगा, पौधे की ग्रोथ तेज़ी से बढ़ेगी। इसके अलावा अगर अभी तक आपने अपने प्याज में किसी भी प्रकार के सल्फर का प्रयोग नहीं किया है तो आप एक एकड़ में पाँच किलोग्राम बेंटोनाइट सल्फर का प्रयोग ज़रूर करना, क्योंकि सल्फर एक पोषक तत्व के साथ साथ फंगिसाइड का काम भी करेगा। तो किसान भाइयों, अगर आप अपनी प्याज की फसल में 30 दिनों से लेकर 50 दिनों के बीच में वीडियो में बताई गई बातों को फॉलो करते हैं तो यकीनन तौर पर आपके प्याज की फसल बहुत ही शानदार रहेगी और आपको अधिक उत्पादन मिलेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।